वर्ल हिंदी खोज में आपका स्वागत है आज एक फार फिर आपके लिए बहुत आसान बिजनिस लेकर आया हूँ यानि मसीन की कीमत तीन हजार रुपे और कमाई हजारों में अगर आप भी कोई बिजनिस डून रहे हैं तो ये वीडियो आपके काम का है घराग भी खुद चल कर आएगा वो भी दुकंदार आपके या दुकंदार घराग बन कर आएगा यानि काम इतना मिलेगा कि आपका हाथ कभी खाले नहीं रहेगा सबसे बड़ी बात इस बिजनिस में कि कमप्टिशन बहुत कम है जहां कमप्टिशन कम होता है वहां कमाई जादा होती है पूरी कहानी आपको समझाएंगे वीडियो में लास्ट तक बने रहें वीडियो बड़ी इंफॉर्मेटिव होने बाली है चैनल को सबस्क्राइब करना है क्योंकि हम आपके लिए ऐसी वीडियो लाते रहते हैं तो चलिए सुरू करते हैं वीडियो जब अर्दस बिजनिस की जान कर देने के लिए मेरे साथ है राहूल शर्मा जी तो सर ये बताईए ऐसा कौन सा बिजनिस है जो तीन हजार या बारा हजार रुपे लगा कर हम रोजाना पांस से पंदरा हजार रुपे कमा सकते हैं आज के दोर में बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिशन है मार्केट के अंदर में और कोई भी चाहता है कि कोई भी पूरी बीडियो देख कर जाना आपको बहुत काम की जानकारी मिलेगी इजी तरीके से पैसा कमा सके है ना कॉम्पिटिशन से हटके अगर हम ऐसा बिजनिस शुने जा कॉम्पिटिशन ना हो और हमारा काम करना भी इजी हो तो हम ऐसे बिजनिस को शोईस करें जादा होता है तो क्योंकि इसमें प्रॉफिटिशन थोड़ा सा कम है और प्रॉफिट जयादा है कि बitten का में को दिमाग लगता कुछ प्रेशन्स लगते अगर वह उन जो जो शुरू करना जाथा अगर धो तो चक्ति बिजनेस में देता है तो मान लिजे एक दिन में कम से कम 10-15,000 रुपे कमा सकता है साथियो कौन सा ये बिजनेस जिस बिजनेस से हम रो जाना 10-15,000 रुपे कमा सकते है जेरो कॉम्पटेशन वाला यह बिजनेस है तो बिजनेस की जानकारी के लिए इस वीडियो को आखिर तक देखते हैं चले शुरू करते हैं अपनी की पेपर कटिंग मशीन है यह मशीन लेने पर आप आल ओवर इंडिया अपना माल जो कि यह बेच सकते हैं और इसमें होता क्य इसमें जो कि हम सेटिंग करते हैं वह सेंसी तोर पर खुद बखुद सेटिंग होकर यहां से जो कटिंग है खुद बखुद मशीन कटिंग करती है पेपर आप देख पार हैं यह पेपर अंदर जा रहा है और यहां से कट ओकर जितना हमने साइजे दी हुए उतने साइज मे कि मैंने लगा करखा हुआ है इसमें जो की हैं इनसलेशन demás Consulting होता है और साइजज़ सबखेए होते हैं इसमोलेशन पेपर जोगी मैंने ही आपको बाताने का परपस है कि आप अगर मशीन लेते हैं जो आपका जो काम है अमनों इजी कर देते हैं जो कि पहले क्या होता था हमें इस तरीकी से पेपर को हाथ से कटिंग करके फोल्ड करना पड़ता था बट हम क्या है अब कस्टमर को यानि की रेडी में कटा हुआ पिपर ही सप्लाइ कर देते जिससे कि सिफ पैन के स्टेटर में वह इस तरीके से डालेंगे और उसके उपर से वाइंडिंग करना शुरू कर देंगे तो मैं आपको आगे म 3,000 रुपे रूजाना कमा सकते हैं तो चलते हैं हमारी मशिन के तरफ में देखते हैं यहां से ओन आफ का बटन दिया हुआ है यहां से हमें देखिए अब कमा कैसे सकते हैं अब मैं वह बताता हूं जिसके हर घर में हर घर में सिलिंग फैन लगे होते हैं जिसमें की इस तरी कर् вый branding की होती है अब यotho जल जाती है तो हम इसे रीपेर करने के लिए मार्केट में दिनया तो रिपेर करने के मार्केट में गर से देटेma मगर इस से से चार्ट रूपए यह अगर आपको कॉस्ट हाए a112 रूप पर को दैते अब को घर में बनाने का और आपने मार्केट से 400 रुपे लिए तो आपको 280 रुपे प्रॉफिट हो रहा है इसमें जब आप वाइंडिंग करेगे अगर आप डायरेक कस्टमर से स्टेटर वाइंडिंग करने के लिए ले रहे है तो और आगर आपने रोजाना 15 से 20 स्टेटर वाइंड गिया तो आप केल्कुलेशन लगा लीजे आप कितना इस मशिन से कमा सकते हैं इस मशिन की कैपेसेड़ी वैसे 40 स्टेटर 40 से 45 पंके रोज वाइंडिंग कर सकते हैं यह मशिन बट कोई कम हम अगर मिनीमम पकड़के भी चलें 10 से 15 स्टेटर रोज तो अब हम इसमें फेंड वाइंडिंग कैसे होता है वह करके समझा देते आपको ठीक है और इसकी कॉस्ट मात्रब 20,000 रुपे 20,000 रुपे में आप रोजाना तीन से 4,000 रुपे कमा सकते हैं अब जो यह चीत देख पा रहे हैं इसे हम स्टेटर कहते हैं टेक्निकल बाच्छा म अब बहुत दिक्कत होती है तो हम यह मशीन से कटिंग करके दे देते हैं कस्टमर जो मशीन पर्चेस करते हैं वह हमारे पास से रौ मटेरियील भी पर्चेस कर सकते हैं कम दामों में तिक है और यह देखे इतने एजी तरीके से यह पेपर स्लॉट में चला जा रहा है इससे के करते हैं की क्सटमर का का मेना तक ही यह तो फिए पर पीड बढ़ जाती को अपर आसान पर जाता है वो दिन में बीस पंप करोड़क्शन निकाल सकते हुआ है अगर उनको सॉलिएटे सब मिल जाए कि याने काम आगर उनका easy हो जाये तो मैब कि हमारी डाइ सेट फिट हुग यह इस से तरीके से ओस सबी चैनल को बस fit करना होता है ऐसे कि आपको तीन डाइ सेट आती है हम इंको को कहते हैं यह जो आप देख पारे हैं धर इन्हें कहते हैं एक दो तीन चार calculate ते शृटła को अफ टार अप एदर को यहा है नीचे चख्री रखी है तार की और यहio कंपणी के साथ में एक गुर्णा मिलता है जो कि चख्री ओपर में इसे रख सकते है कि यहां से ओंहेल होते वह यहां से अंधर जाके सिस्था donor जाके यहां से भार आती हो है कि इस से उप़पर सैड से और यह वाली रोड है बैलेंसिंग लिले लगाई हो सबुलिए लगाई है इसी साइड से तार अमार जय ऊपर आता है अब हम इसमें वाइंडिन करेंगे कि वाइंडिंग कैसे होती है bå्शिन पर ऑन खोres और करते हैं जो ध théर्ग सकते आप मजिन में कॉयल किस्तरी मिल्ट हो रही है बहुत इसलिए तरहें दाइब बहुत चलिए अब इसलिडी के रहें दोण तुल अब हम ने में जोआ है अपलोट हो गई है अब यह हमने रिवेस ME गुमाय था और आप यहां पर देखिए यह और फॉरवर्ड में चला गया है तीन जो साथ टन्स में रुख चुक यह मशिन हमने थीन जो साथ टन्स वाइंट करने थे तीक है यह जो कॉईल यह तीन जो साथ टन्स की अब इसको हम एसी तरीकेस है जा रिवर्स दिके आगे लेंगे और यह बि फॉरवड में ऐईटोमेटिक लिए सकते हैं में चुरिफ कोईल फोरवर्ड में जा रही है और यह चुक ली तो आपने जो वाइंडिंग होते हुए सेरको देखा तो यह तेंपें नहींgruppe में ब्स दीक तरेकिकए तो यह तेर केंशली के वाइंडिंग से देखिए अतुल करने लिए इस सेड में यह हमने उपपर से कैप चड़ाए कि बॉडी शॉट नौ देन इसी तरीके से हम उपपर में पेपर डालेंगे और उपपर में भी उसी तरीके से लीड वायर लगेगी और हमारा जो किया स्टेटर कंप्लेट वाइंड हो चुका होगा तो अब हम आते हैं अपने आखरे वीडियो के तरफ में इसके आप लंग देख पा रहे हैं कि इसमें क्या हमारे जो कॉइल है मोटर में जो कॉइल ललती है न वो कॉइल इसमें तयार होत करती है तो आज की तारेक में अगर आप समर्शिपल की वैंडिंग करते हैं समझेhmen जो कि हर घर मैं बोरिंग पानी के निकालने के लिए काम आता है तो मालेजें असमें अगर कॉपर ELO होता है तो हमारा कित्ता कमा लिया तीन हजार रुपे एक बच्छे आपको तीन हजार रुपे एक समर्जबल बनाने पर बच्छे तो आपने चार अगर बना लिए तो आपके सीधे सीधे कि यह मशिन पहुचा कर देते हैं उन्हें चलाना सिखा के समझा के देते हैं अगर फिर भी उन्हें को दिक्कत है तो वह नाकपूर आके हमसे दो दिन की ट्रेनिंग ले सकते हम दो दिन में उनको पूरा फैन फिटिंग से लेके यानि कि फैन को किस तरीके से रिपेर करना है उसमें कैसे बेरिंग डाली जाती है कैसे उसे रिपेर करना है कैसे कॉल वाइंडिंग होंगी वो सब चीजे हम लोग सीखाते है कस्टमर को न्यू कस्टमर भी हमारे साथ में जुड़ते हैं तो भी हम उन्हें किस तरीक से काम को किया जाता है वह हम सब चीजे उन्हें बता देते हैं ठीक है उसी लोगों के तुरू आपको ये काम मिल सकता है मान लेज़े अगर आपने अपने एरिया की 10-15 दुकाने भी पकड़ ली तो आपका 12 महने ये काम चलता रहेगा उनके तुरू आपको स्टेटर वाइंडिंग होने आते रहेगे आप उनको वाइंडिंग कर कि यानि आप घर पर वाइंडिंग कीजिए और उन्हें प्रोवाइड कीजिए उनसे ही आपको इंकम जननेट होना शुरू हो जाएंगे मार्केट में इतने सारे पंके हर रोज जल जाते हैं आपने भी कई बार देखा हुगा कि आप फैन को वाइंडिंग करवाने जाते है एक नाइक फैन और वो हर साल जलता है तो हर दिन फैन स्टेटर वाइंड होने आते ही है तो सबसे लार्स चवाल है आपसे अगर कोई जुड़ना चाता है इस बिजनेस को करना चाते तो उससे क्या करना पड़ेगा तो हमारे कॉंटेक नमर्स जो है उसमें भी कॉल करके हमस से जुड़ सकते हैं चले साथ ही उम्मीद करता हूं आप सभी को यूडियो पसंद आया होगा अगर आप यह शुरू करना चाहते तो सर के कंपनी का नंबर स्क्रीन को पर चल रहा है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एड्रेस भी देया हुआ है आप सर को कॉल कर सकते हैं इस बिजनेस के संबंदी आधिक जान कर लेकर उद्यक शुरू कर सकते हैं तो फिर में लेंगा और एक नए बिजनेस आड़े की साथ तब तक लिए जाएं दस्तित